Hello everyone, I am Mahi Kashwani. आज मैं आपको बताने वाली हूँ थ्री डी आर्ट। आज हम जो करने वाले हैं वो एक्रेलिक के साथ थ्री डी आर्ट करने वाले हैं। मेरे पास इस चीज़ को लेकर काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि मैम एक्रेलिक से थ्री डी आर्ट बनाना बताइए। तो ये इस आर्ट की मोस्ट डिमांडिंग आर्ट है ये, तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। उसके लिए मैंने टिप पर जेल पॉलिश अप्लाई की है एंड उसको मैट कोट लगा के कवर किया है, मैट मैट फिनिशिंग दी है। अब मैं क्या कर रही हूँ, मैंने वाइट कलर का एक्रेलिक पाउडर यूज़ कर रही हूँ और जो ब्रश यूज़ कर रही हूँ वो ब्रश है मेरा सिक्स नंबर ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ। जब भी आप थ्री डी से एक्रेलिक पाउडर बनाते हैं तो सिक्स नंबर का ब्रश बेस्ट नंबर होता है। फोर फाइव भी ले सकते हैं बट सिक्स नंबर मुझे कंफर्टेबल लगता है, तो मैंने एक्रेलिक ब्रश का सिक्स नंबर लिया है एंड मोनोमर लिया है एंड वाइट कलर का एक्रेलिक पाउडर लिया है। फर्स्टली आपको ब्रश को दोनों साइड से डिप करना है एंड वन साइड से मोनोमर निकाल के दूसरी साइड से प्रोडक्ट लेना है। अब एक्रेलिक में मेन क्या होता है कि इस तरीके से लीव्स कैसे क्रिएट करनी है, लीव्स कैसे बनानी है, तो आपको क्या करना है, मोनोमर को हम ब्रश में अच्छे से डिप करेंगे एंड then बीट लेंगे। बीट हमारी प्रॉपर राउंड शेप की होनी चाहिए। जब आप रख रहे हैं, देखिए जब मैंने बीट रखी तो आपको जब तक टच नहीं करना है जब तक इसका प्रॉपर राउंड शेप नहीं बन जाता। जैसे इसका राउंड शेप बन जाता है तो आपको जिस भी शेप में इसको क्रिएट करना है आप उस शेप में इसको क्रिएट कर सकते हैं। जैसे अभी मुझे लीव्स की डिज़ाइन बनानी थी तो मैंने इसको लीव्स की डिज़ाइन में मैं इसको शेप क्रिएट कर रही हूँ, बट जब तक उसका प्रॉपर राउंड शेप नहीं बनता है आपको लीव्स को नहीं छेड़ना है, उसको छोड़ देना है राउंड शेप बनने के लिए। Then ही फिर आपको उसको शेप में क्रिएट करना है। देखिए अभी जैसे मैंने रखी थी वो राउंड नहीं थी, लेकिन कुछ सेकंड में वो राउंड हो गई। अब आपने जब एक बार बीट रखी उसके बीच में आपको ब्रश को क्लीन करना है एंड then फिर ब्रश यूज़ करना है। ऐसा नहीं बीट रखी और उसी ब्रश से हम लीव्स क्रिएट करने लग गए, वो नहीं करना है। आपको पहले ब्रश को क्लीन कर लेना है, देन फिर आपको लीव्स बनानी है ताकि आपकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आए। ठीक है, आप इस तरीके से फ्लावर की इसमें काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन बना सकते हैं। मैं एक तरीके से हाफ फ्लावर बना रही हूँ इस पर, इसमें फुल फ्लावर भी बनता है, काफ़ी डिज़ाइंस बनती है। मैं आपको आज जो बता रही हूँ बहुत सिंपल डिज़ाइन बता रही हूँ। एंड अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, वहाँ पे मैंने नेल आर्ट से रिलेटेड काफ़ी वीडियो डाली हुई है, तो वहाँ से आपको काफ़ी डीप नॉलेज मिलेगी। एंड आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी जो भी न्यू वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। इस तरीके से आपको पूरी लीव्स बनानी है। इस वीडियो को लेकर कुछ भी डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट किड्स पे वीडियो देखनी है वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं।
इस तरीके से हम बीट रखते जाएंगे एंड लीव्स क्रिएट करते जाएंगे। एंड आपको as a nail artist industry में वर्क करना है एंड ग्रो करना है, एज ए प्रोफेशनली वर्क करना है, तो मेरी प्रोफेशनल ऑनलाइन क्लासेस होती है, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत मिनिमम फीस में प्रोफेशनल कोर्स कराया जाता है with certificate, online and offline दोनों क्लासेस होती है। अगर आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं, वहाँ पे भी काफ़ी डीप नॉलेज आपको मिलती है एंड आफ्टर क्लास आप as a professional nail artist work कर सकते हैं। उसके लिए नंबर डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, आप मुझे वहाँ पर कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से हम पूरा फ्लावर क्रिएट करेंगे। अगर हमें इसमें शेडिंग देनी है किसी और कलर से तो हम शेडिंग भी ले सकते हैं। हम जब एक्रेलिक लीव्स बनाते हैं, एक्रेलिक से थ्री डी बनाते हैं, तो जो हम शेडिंग देंगे वो भी एक्रेलिक पाउडर से देंगे। Acrylic powder white colour, pink colour, green colour, काफ़ी कलर्स में एक्रेलिक पाउडर आते हैं। जिस भी कलर्स में आपको डिज़ाइन क्रिएट करनी है आप उस कलर में डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, अभी मैंने वाइट कलर से पूरा फ्लावर बना लिया है। अब मैं पिंक कलर का एक्रेलिक पाउडर ले रही हूँ एंड उसमें बीच बीच में शेडिंग करूँगी। अगर आपको इसको ऐसे ही छोड़ना है, इतना ही डिज़ाइन करके, तो आप छोड़ सकते हैं। अगर आपको शेडिंग करनी है तो आप इस तरीके से, जिस तरीके से मैं पिंक पाउडर से शेडिंग कर रही हूँ वो भी आप कर सकते हैं। मैं थोड़ा हल्का सा ब्रश को मोनोमर में डिप कर रही हूँ और पिंक कलर का पाउडर ले रही हूँ एंड उसको अंदर की साइड में शेडिंग कर रही हूँ। इसमें काफ़ी डिज़ाइन आप क्रिएट कर सकते हैं, बट आप पहले ट्राई कीजिएगा सिंपल लीव्स बनाने की। जैसे मैंने बताया, पहले आपको डॉट रखना है, डॉट रखने के बाद उसकी लीव्स जो भी डिज़ाइन क्रिएट करनी है वो डिज़ाइन आप क्रिएट करेगा। आप प्रैक्टिस करोगे उस चीज़ की तो काफ़ी इजीली ये हो जाएगा। ठीक है, ये इस तरीके से मैंने पिंक कलर से डिज़ाइन क्रिएट कर लिया। अगर आप इसमें और कुछ ऐड करना चाहते हैं पिंक के अलावा दूसरा कलर, तो वो भी ऐड कर सकते हैं। मैंने बीच में एक्रेलिक से ही डिज़ाइन बनाई है। अगर आप एक्रेलिक की जगह डायमंड से करना चाहते हैं तो आप डायमंड से भी करके और लीव्स बना सकते हैं। जैसे मैंने दूसरे टिप्स में डायमंड से करके लीव्स बनाई होगी। एंड I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। And thank you for watching.